मुढबेडवे मारे गए अनिल दुजाना का शव शुकरवार को दुजाना गाउं में हिस्तित उनके घर पर लाया गया यहीं उसका अंतिम्धन्सकार हुआ इससे पहले अनिल दुजाना के घर में चीख पुकार मच गई दुजाना गाओं के अलावा दूसरे इलाकों की महिलाएं और रिष्टदार भी अनिल दुजाना के घर पहुंचे महिलाओं और परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है बताया जा रहा है कि अनिल दुजाना की बीवी पूजा और उसके छे महीने की बेटी भी उसके गाउं में पहुँच गए है इससे पहले गुरवार को ही परिवार जनों और ग्रामिनों ने उसके सालों से बंद पड़े घर का ताला तोड़कर वहाँ पर साफ सफाई शिरू की इस घर पर सालों से ताला बंद था साल 2014 में अनिल के भाई की इसी मकान में सुन्दर भाटी के गैंग के लोगों द्वारा हमला कर हत्या कर दी गई थी जिसके बाद से इस मकान में ताला पड़ा हुआ था बंद मकान में बड़ी बड़ी जाड़ी और घास उग चुकी थी अनिल दुजाना की क्राइम हिस्ट्री पर नज़र डालें तो उसने हत्या की 18 घटनाओं को अंजाम दिया कातिलाना हमले के 10 मुकदमे भी उस पर दर्च हैं वहीं मुझफर नगर पुलिस ने दुजाना के खिलाफ एक बार रासूका की कारवाई भी की थी कुल मिलाकर आरोपी पर 65 मुकदमे दर्च थे